जय श्री राम। हर व्यक्ति को धनतेरस के दिन यह वस्तुएं अवश्य खरीदनी चाहिए। मिट्टी और धातु की मूर्ति। मूर, मिट्टी की मूर्ति पंच तत्वों का प्रतीक होता है, इसलिए मिट्टी के प्रतिमा का पूजन करने से घर में धन, धान्य और सुख समृद्धि आती है। मिट्टी के प्रतिमा के अलावा आप अष्ट धातु और सोने चांदी की भी प्रतिमा घर ला सकते हैं। झाड़ू अवश्य खरीदना है आपको। धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदना चाहिए, या साफ सफाई का प्रतीक होता है। जहां साफ सफाई यानी कि स्वच्छता होती है वहां मां लक्ष्मी का स्थान होता है, इसलिए धनतेरस को झाड़ू खरीदना शुभ माना जाता है। पीतल धातु के बर्तन धनतेरस के दिन खरीदते खरीदना चाहिए, यह अत्यंत शुभ माना जाता है। पीतल धातु भगवान धन्वंतरी का प्रिय धातु है। पीतल का इस्तेमाल कई तरह से लाभप्रद होता है। खड़ी धनिया, साल भर माता लक्ष्मी और धनकुबेर की कृपा पाने के लिए धनतेरस को धनिया अवश्य खरीदें और दोनों को चढ़ाएं। इससे आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी और ना ही आएगी। माता लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहेगी। कौड़ी, प्राचीन काल में कौड़ी को रुपया यानी धन के तौर पर देखते आ रहे हैं। यह धन का प्रतीक है, इसलिए धनतेरस को कौड़ी जरूर मां लक्ष्मी को चढ़ाएं, इससे धन लाभ की प्राप्ति होती है। इस प्रकार इन वस्तुओं को घर लाने से घर में मां लक्ष्मी का आगमन होता है और घर में सुख शांति स्थापित होती है, साथ ही कुबेर भगवान की कृपा बनी रहती है। धन्यवाद। जय श्री राम।